हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Priti's Kitchen में। आज हम बनाएँगे hotelstylefishcurry। चलिए इस रेसिपी को देख लेते हैं।
हमने यहाँ पर लिया है रुई फिश। रुई फिश को अच्छी तरह से धो के साफ कर लिया है और हल्दी नमक डालकर मैरिनेट कर लिया है। पहले हम फिश को फ्राई कर लेंगे। हमने यहाँ पर सरसों का तेल इस्तेमाल किया है। नॉनवेज बना रहे हैं तो सरसों का तेल इस्तेमाल करें, उसमें नॉनवेज का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जब हम लोग का तेल गर्म हो जाएगा, फिश डाल देंगे और हाई फ्लेम में फिश को फ्राई कर लेंगे। फिश को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक उसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फिश के पीसेस को हम अलट पलट कर देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह हम सारे फिश को तल लेंगे। उसी तेल में हम डालेंगे आलू। हमने बड़े-बड़े पीसेस में आलू को काट लिया है। आलू को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर गैस का फ्लेम को रखेंगे मीडियम में और अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए आलू हम लोग का गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसे भी निकाल लेते हैं। FISH CURRY बनाने के लिए उसी तेल को इस्तेमाल करेंगे और दो चम्मच इसमें ऐड कर देते हैं सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा उसमें डालेंगे आधी चम्मच मेथी। मेथी डालने से इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब इसमें डाल देते हैं एक तेज पत्ता और कुछ खड़े मसाले। हमने यहाँ पर लिया है दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची। और इसमें डाल देते हैं दो मीडियम साइज का प्याज। हमने इसे दरदरा पीस लिया है। हमने यहाँ पर प्याज को महीन पेस्ट नहीं बनाया, दरदरा पीसने से इसका स्वाद अलग आता है। देखिए प्याज अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें ऐड कर देते हैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छी तरह से भून लेंगे। जब अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छी तरह से भून जाए, अब इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा पानी। पानी हमने इसलिए डाला कि इसमें पाउडर मसाले डालेंगे तो जलेगा नहीं। पहले हम डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर।
और इसमें डालेंगे एक चम्मच चिकन मसाला। आपके पास चिकन मसाला नहीं है तो कोई बात नहीं, इस तरह से भी FISH CURRY बन सकता है। अब हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे मसाला को और दो तीन मिनट के लिए धीमी आंच में कवर करके पका लेंगे। दो तीन मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। ये देखिए, मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें डाल देते हैं आलू जो हमने पहले से फ्राई करके रखा है। अब आलू को भी मसाला के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इसमें ऐड कर देते हैं स्वाद अनुसार नमक। अब हम आलू को मसाले के साथ अच्छी तरह से दो तीन मिनट तक धीमी आंच में पका लेंगे। आलू मसाला हम लोग का अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं पानी। गैस का फ्लेम को रखेंगे मीडियम में और ग्रेवी के लिए हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। आपको कितना ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब में पानी डालिएगा। अब हम उबाल आने तक वेट करेंगे। ये देखिए उबाल आ गया। अब इसमें अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक सीक्रेट चीज़, दो चम्मच मस्टर्ड सॉस। होटल में जब FISH CURRY बनाते हैं तो मस्टर्ड सॉस डालते हैं, इसीलिए उन लोग का FISH CURRY बहुत टेस्टी बनता है। अब हम फ्राई किया हुआ फ़िश को डाल देते हैं और कवर करके पाँच मिनट तक मीडियम आंच में पका लेंगे। मस्टर्ड सॉस है तो आप FISH CURRY में ज़रूर डालिए, FISH CURRY का स्वाद चार चांद लग जाता है। ये देखिए चार पाँच मिनट के बाद चेक कर लेते हैं, हम लोग का FISH CURRY बनके तैयार है। आलू भी अच्छी तरह से पक गया है। अब इसमें ऐड कर देते हैं हरा धनिया और मिला देते हैं अच्छी तरह से। आप इसे चावल, रोटी, पराठा किसी के भी साथ सर्व करें। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।